दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप alibaba एप्लीकेशन से आप अपने लिए कोई भी जो है प्रोडक्ट order kaise kar सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी जानना चाहते हो कि alibaba एप्लीकेशन से हम ऑनलाइन order kaise karen, तो गाइस आज के इस वीडियो को आप पूरा देखना। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप अभी तक आपने हमारी इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो इस वीडियो को लाइक कर लीजिए, और अगर आप चैनल पर नए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके आपको ऑल पर सेट कर लेना। इससे आने वाली हमारी नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिला करेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, alibaba एक अमेजन और फ्लिपकार्ट की तरह एप्लीकेशन है जहां पर आपको बहुत सारे प्रोडक्ट देखने को मिल जाते हैं। आप जिस भी कैटेगरी का प्रोडक्ट ऑनलाइन order करना चाहते हो, घर बैठे आप जो है यहाँ से ऑर्डर बुक कर सकते हो। तो सबसे पहले प्ले स्टोर से आपको alibaba एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपको इस ऐप को ओपन करना है और यहाँ पर कुछ इस तरीके से एप्लीकेशन को ओपन करते इंटरफेस आ जाएगा। सबसे पहले यहाँ पर आपको नीचे की ओर माई alibaba ऑप्शन पर क्लिक करना है और आपको साइन इन एंड रजिस्टर पर आपको क्लिक करना है। और इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आप गूगल से अकाउंट बना सकते हो, फेसबुक से बना सकते हो और ईमेल आईडी से भी अकाउंट बना सकते हो। तो फिलहाल गाइस मैं यहाँ पर अपनी जो है ईमेल आईडी से अकाउंट क्रिएट करना चाहता हूँ, तो मैं अपनी ईमेल को सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो गाइस आपको अपनी ईमेल को सिलेक्ट कर लेना है और जैसे गाइस आप अपनी ईमेल आईडी पर क्लिक करोगे, इसके बाद गाइस आपका जो है अकाउंट का नेक्स्ट पेज यहाँ पर ओपन हो जाएगा। मैं यहाँ पर जो है इस वाली ईमेल आईडी को सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो गाइस अपनी ईमेल आईडी सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको सबसे पहले अपनी कंट्री सेलेक्ट करनी है। इसके बाद आपको अपना फर्स्ट नेम डालना है। जो भी आपका फर्स्ट नेम है वो यहाँ पर आपको अपना फर्स्ट नेम डालना है। इसके बाद यहाँ पर आपको जो है अपना लास्ट नेम टाइप कर लेना है और यहाँ पर आपकी ईमेल आईडी ऑलरेडी सेलेक्ट हो जाएगी। और यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड क्रिएट करना होगा। यहाँ पर आप जो भी पासवर्ड डालना चाहते हो आपको अपना six character, minimum six character का आपको जो है पासवर्ड डाल देना है। और पासवर्ड डालने के बाद यहाँ पर आपको जो नीचे की ओर नेक्स्ट ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। और इसके बाद गाइस आपने जो भी ईमेल आईडी डाली थी उस ईमेल आईडी पर आपका जो एक ओटीपी आएगा। तो गाइस आपको जीमेल एप्लीकेशन में जाना और गाइस आपको उस आईडी को लॉगिन करना है जिस ईमेल आईडी पर आपने जो है इस एप्लीकेशन में अपना अकाउंट बनाने के लिए आपने जो वो ईमेल आईडी डाली थी। तो मैं यहाँ पर जो है ईमेल आईडी मैंने सेलेक्ट कर ली है और यहाँ पर आप देख सकते हो ओटीपी यहाँ पर आ चुका है। तो सिंपली गाइस यहाँ से इस ओटीपी को कॉपी करके वहाँ पर आपको पेस्ट कर लेना है। तो मैंने इसे जो है कॉपी कर लिया। इसके बाद गाइस आपको इस एप्लीकेशन में आने के बाद यहाँ पर आपको इसे पेस्ट कर लेना है और इसके बाद क्रिएट अकाउंट पर आपको क्लिक करना है। और इस पर क्लिक करते ही alibaba एप्लीकेशन पर आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा आईडी यहाँ पर लॉगिन हो चुका है। इसके बाद गाइस अपनी जो है, अ, shopping करने के लिए किसी भी प्रोडक्ट को order करने के लिए गाइस आपको जो है उस प्रोडक्ट को सेलेक्ट कर लेना है। ऑल कैटेगरी पर क्लिक करने के बाद सभी प्रोडक्ट आपको देखने को मिल जाते हैं। आप जो भी प्रोडक्ट बाय करना चाहते हो उसे सेलेक्ट कर सकते हो। इसके बाद नीचे की ओर भी आपको बहुत सारे प्रोडक्ट मिल जाते हैं। और सर्च बार पर क्लिक करने के बाद यहाँ से किसी भी प्रोडक्ट को आप सर्च भी कर सकते हो। तो फिलहाल गाइज मैं यहाँ पर किसी एक प्रोडक्ट को जो है order कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं जो है इस वाले प्रोडक्ट को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ।
जो भी प्रोडक्ट आपको बाय करना है सिंपली आपको उस प्रोडक्ट पर आपको क्लिक करना होगा और क्लिक करते हुए उस प्रोडक्ट की सारी डिटेल लिस्ट वगैरह सब कुछ देखने को मिल जाएगा। तो गाइस यहाँ पर आप जो भी प्रोडक्ट यहाँ से बाय करना है आपको उस प्रोडक्ट को यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो फिलहाल मैं इस वाले प्रोडक्ट को सेलेक्ट कर लेता हूँ और अपने प्रोडक्ट पर क्लिक करने के बाद आपको अपने प्रोडक्ट की सारी डिटेल मिल जाएगी। यहाँ पर आपको प्राइस वगैरह शो हो जाएगी। इसके बाद नीचे की ओर आपको सब कुछ यहाँ पर देखने को मिल जाता है, कलर वगैरह सब कुछ यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं जो है स्टार्ट ऑर्डर पर क्लिक कर लेता हूँ। अगर आपको ऑर्डर करना है तो यहाँ पर आप स्टार्ट ऑर्डर पर आपको क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप क्वांटिटी देख सकते हो। आप जितनी क्वांटिटी बाय करना चाहते हो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो फिलहाल गाइस मैं यहाँ पर जो है आपको अलग अलग क्वांटिटी के अलग अलग आपको प्राइस देखने को मिल जाती है। तो फिलहाल गाइस मैं यहाँ पर दो क्वांटिटी बाय करना चाहता हूँ तो मैंने दो क्वांटिटी सेलेक्ट कर ली है। इसके बाद गाइस आपको सिंपली स्टार्ट ऑर्डर पर आपको क्लिक करना और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर न्यू पेज ओपन हो चुका है। ऐड शिपिंग एड्रेस पर क्लिक करने के बाद आपको अपना एड्रेस डालना है, जहाँ पर आपको डिलीवर करना है प्रोडक्ट, आपको अपना एड्रेस टाइप कर लेना है। तो सबसे पहले आपको अपना नेम डालना है, इसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है और अपना मोबाइल नंबर डालने के बाद यहाँ पर आपको जो है आपको अपने एरिया का एड्रेस डाल देना है। आपका जो भी एड्रेस है वो आपको डालना है। इसके बाद आपको अपार्टमेंट बिल्डिंग नेम डालना है और आपको अपनी कंट्री सेलेक्ट करनी है। इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको इस ऑप्शन को इनेबल करने के बाद यहाँ से गाइस आपको सेव पर क्लिक करना है। तो फटाफट मैं अपना एड्रेस डाल देता हूँ। तो गाइस कुछ इस तरीके से आपको जो अपनी एड्रेस डिटेल यहाँ पर आपको फिल कर देनी है। इसके बाद सिंपली आपको नीचे की ओर सेव पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करते हैं आपका एड्रेस यहाँ पर आपको शो हो जाएगा। इसके बाद गाइस आपको नीचे की ओर आना और यहाँ पर प्रोसीड टू पे पर आपको क्लिक करना है और जैसे आप प्रोसीड टू पे पर क्लिक करोगे इसके बाद गाइस आपको पेमेंट मेथड मिल जाएगा। आप जिस भी तरीके से पेमेंट करना चाहते हो आपका अपना पेमेंट मेथड जो है सिलेक्ट कर लेना। यहाँ पर आपको जो है पेमेंट करने के लिए क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड का ऑप्शन मिल रहा है और आपको पेपल का भी ऑप्शन मिल रहा है और यहाँ पर आपको वायर ट्रांसफ़र का भी ऑप्शन मिल रहा है। तो आप जिस भी तरीके से पेमेंट करना चाहते हो आपको अपना पेमेंट मेथड सेलेक्ट कर लेना। फिलहाल मैं credit card, debit card select कर लेता हूँ। उसके बाद आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद आपको अपने एटीएम कार्ड की डिटेल आपको डाल देनी है। यहाँ पर मैं जो है आपको अपने एटीएम कार्ड का इन्फॉर्मेशन में सबसे पहले आपको कार्ड नंबर डालना है, आपको अपने एटीएम कार्ड का नंबर डालना है। इसके बाद आपको नेम डालना है और इसके बाद एक्सपायरी डेट डाल देनी है। इसके बाद सीवीवी नंबर डालने के बाद सिंपली आपको जो है पे नाउ पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करते ही आपका पेमेंट कंफर्म हो जाएगा और आपका जो है ऑर्डर भी कंफर्म हो जाएगा और आपने जो एड्रेस डाला उस एड्रेस पर आपका ऑर्डर डिलीवर हो जाएगा। तो गाइस कुछ इस तरीके से आप जो है यहाँ पर alibaba एप्लीकेशन की मदद से आप किसी भी प्रोडक्ट को ऑर्डर कर सकते हो। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा।